हेलो दोस्तों दोस्तों आज की कहानी का नाम है हमारा पानी का बीज। बहुत लंबे समय तक जब वर्षा नहीं हुई तो गांव के युवक पानी की खोज में निकले। उनमें से एक पानी का बीज लेकर लौटा। पानी का बीज आपने देखा है कभी? देखते हैं क्या है पानी का बीज इस कहानी में। तो जानने के लिए हमें शुरू करनी होगी आज की कहानी। बहुत समय पहले एक बार एक गांव में तीन साल तक बिल्कुल भी वर्षा नहीं हुई थी। खेतों में मिट्टी की दरारें पड़ने लगी और पौधे मुरझा गए। धूल भरी आंधी लोगों को परेशान कर रही थी। सभी को सूखा पड़ने की चिंता सता रही थी कि कहीं सूखा ना पड़ जाए। फिर मुखिया ने एक सभा बुलाई। बूढ़े और बच्चे सभी सभा में आए। मुखिया ने चार नौजवानों को बुलाकर कहा, तुम लोग चार दिशाओं में पानी की खोज में जाओ। उनमें से तीन आदमी कुछ ही दिनों में वापस लौट कर आ गए, क्योंकि वे और आगे पैदल नहीं चल पाए। चौथा आदमी उत्तर की ओर गया। वह एक सफ़ेद पर्वत तक जा पहुंचा। जैसे ही वह चढ़ने लगा, उसे एक गुफा दिखी। गुफा में एक बुढ़िया बैठी थी। आदमी ने उससे पूछा, अम्मा, मुझे पानी कहाँ मिलेगा? बुढ़िया ने कहा, पहाड़ पर और ऊपर चढ़ जाओ। आदमी चढ़ते चढ़ते शिखर तक पहुंच गया। उसने एक सफ़ेद से उस पर्वत का एक टुकड़ा तोड़ा और अच्छी तरह लपेट कर अपने झोले में रख दिया। वह आदमी जितनी तेज़ी से भाग सकता था, अपने गांव की ओर भागा। जैसे ही वह गांव पहुंचा, सभी लोगों ने उसे घेर लिया। वे देखना चाहते थे कि वह क्या लाया है। आदमी बहुत थका हुआ था, पर खुशी से बोला, मैं पानी का बीज लेकर आया हूँ। जब उसने झोला खोला तो पाया कि बर्फ पिघल चुकी थी। पानी की बूंदें जमीन पर गिरी और मिट्टी ने उसे सोख लिया और सभी लोग बहुत ज़्यादा खुश हो गए। गांव वाले चीखे और उन्होंने ज़मीन को खोदना शुरू किया। उन्हें वह पानी की बूंदें वापस चाहिए थी। उन्होंने खूब गहरा खोदा और अंत में पानी निकल आया। सभी खुशी से चिल्लाए, पानी के बीज से हमें पानी मिल गया, पानी के बीज से हमें पानी मिल गया। और अब गांव में पानी था। गांव वाले पानी का बीज संभाल कर रखते हैं। अब वर्षा ना होने पर भी उनके पास पानी रहता है, क्योंकि वो पानी को अब संभाल के रखते हैं। क्या आप भी पानी को ऐसे ही संभाल के रखते हो या फिर ऐसे ही बहा देते हो फालतू में? क्या आपने कभी पानी का बीज देखा है? बताओ बताओ।
इसीलिए बोलते हैं दोस्तों, पानी को हमेशा बचा के रखना चाहिए, फालतू में उसे बर्बाद नहीं करना चाहिए, क्योंकि पानी हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको आज की कहानी? चलो फिर मिलते हैं अगली कहानी में। धन्यवाद, बाय बाय।